Hello friends, welcome back to my channel. ये इस ड्रामे के हिंदी एक्सप्लेनेशन का पार्ट थ्री है, तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। फैंग पूछता है, तुमने मुझसे ब्रेकअप क्यों किया था, बताओ मुझे। जिंग उसे कुछ बता पाती। जियाओ वहाँ टपक पड़ती है और फैंग को साइड ले जाकर बोलती है, जिंग और मिस्टर ये शादी करने वाले हैं। फैंग को तो उसकी बात पर जरा भी यकीन नहीं होता। जियाओ उसे वेडिंग रिंग का बिल दिखाती है जो मिस्टर ये ने एक्चुअली में अपनी फियांसी के लिए खरीदी थी, जो देखकर फैंग जिंग से बात करने आ रहा था। जियाओ उसे रोक कर बोलती है, मेरे पास एक तरीका है जिससे तुम पता लगा सकते हो जिंग के दिल में तुम अभी भी हो या नहीं। जिसके बाद दोनों जिंग के पास आते हैं। जिंग फैंग को बोलती है, चलो घर चलते हैं। जियाओ बोलती है, हम दोनों जल्दी ही सगाई करने वाले हैं, अब उसके पास तुम्हारे साथ खेलने का टाइम नहीं है। जिंग तो शौक हो जाती है। जियाओ बोलती है, सगाई में जरूर आना। जिंग भी ओके बोलकर चली जाती है। फैंग को तो गुस्सा आ जाता है क्योंकि उसे लगा था जिंग उसकी सगाई को रोकने के लिए मिन्नतें करेगी, पर सब कुछ उल्टा ही हो गया। सियाओ बोलती है, देखा तुमने, उसके दिल में तुम नहीं हो। फैंग बोलता है, तुम्हारा हो गया तो अब निकलो यहाँ से। सियाओ बोलती है, पर हमारी सगाई। फैंग बोलता है, मैं तुमसे कोई सगाई करने वाला नहीं, ये ख्याल तो तुम अपने दिमाग में भी मत लाना। जियाओ बोलती है, मैं इसकी वाइफ बनकर रहूंगी। जिसके बाद फैंग की मोम फैंग को बोलती है, जल्दी से जियाओ के साथ सगाई कर लो और ये गुड न्यूज़ भी अनाउंस कर दो। जिंग के मन में तो लड्डू फूटने लग जाते हैं। मोम बोलते हैं, अगले साल तुम मुझे एक पोता भी दे देना। फैंग तो शादी करने से साफ मना कर कर जा रहा था। मोम बोलती है, उस लड़की ने तुम पर ऐसा कौन सा जादू कर दिया है जो तुम अपनी मोम की बात भी इग्नोर कर रहे हो। जियाओ भी बीच में बोल पड़ती है, मैं तुमसे इतना ज्यादा प्यार करती हूँ तो तुम मुझसे शादी क्यों नहीं करना चाहते। फैंग उसे प्रूफ दिखाता है क्योंकि तुम्हारी वजह से जिंग का मिसकैरेज हुआ था। यही बात सुनने के बाद भी मोम जियाओ की ही साइड ले रही थी और इमोशनल ड्रामा शुरू कर देती है, अगर तुमने उससे शादी नहीं की तो मेरा मरा मुंह देखोगे। फैंग बोलता है, मैं आपकी धमकियों से नहीं डरने वाला। जियाओ फैंग को साइड लेकर आती है और बोलती है, हम फेक एंगेजमेंट कर लेते हैं, इससे आंटी भी शांत हो जाएगी और तुम्हें जिंग की रियल फीलिंग के बारे में भी पता चल जाएगा। ये बात सुनने के बाद फैंग तो हाँ बोल देता है। सियाओ सोचती है, इस फेक एंगेजमेंट को मैं रियल बनाकर रहूंगी। जिन को उनकी सगाई का इनविटेशन कार्ड मिलता है। मेड उसे बोलती है, आप सैड ना हो, सब कुछ ठीक हो जाएगा। लेकिन जिंग तो सैड होकर रूम में आ जाती है और मिस्टर ये यानी अपने भाई को कॉल करती है, भाई आप मुझे लेने आ जाओ। मिस्टर ये को फैंग पर गुस्सा आ रहा था, वो ऐसे कैसे कर सकता है। जिंग बोलती है, जाने दो, उसकी मर्जी, जिस मर्जी से शादी करे।
मिस्टर ये उसे बताता है, मुझे जियाओ के अगेंस्ट प्रूफ मिल गए हैं कि उसी ने फैंग के बड़े भाई यून का एक्सीडेंट करवाया था। जिंग बोलती है, फिर तो हमें सगाई में जरूर जाना चाहिए ताकि मैं उसे ये तोहफा दे सकूं। जिंग और फैंग दोनों साथ में एंगेजमेंट पार्टी में पहुंच जाते हैं। दोनों को साथ में देखकर सभी को लगता है फैंग जिंग से सगाई करने वाला है, इसलिए बोलते हैं इन दोनों की जोड़ी तो ऐसे ही लगती है जैसे भगवान ने खुद ऊपर से बनाकर भेजी है। तभी जियाओ आकर बोलती है, फैंग की फियांसी मैं हूँ। गेस्ट का तो मुंह बन जाता है, ये तो इतनी सुंदर नहीं है। जिंग जियाओ को ब्लैक फ्रेम में उसका फोटो गिफ्ट करती है। जियाओ को तो गुस्सा आ जाता है क्योंकि ब्लैक फ्रेम में फोटो का मतलब फ्यूनरल वाला फोटो। जियाओ बोलती है, ये क्या बदतमीजी है। फैंग बोलता है, तोहफा है ना तो रख लो ना, इतना ड्रामा क्यों कर रही हो। जिंग जियाओ के हाथ में वो पकड़ा देती है जिसे जियाओ नीचे फेंक देती है। सभी बैठकर डिनर कर रहे होते हैं। एक गेस्ट की नजर जियाओ की रिंग पर जाती है, ये तो बहुत ही ज्यादा महंगी लग रही है। जियाओ इतराने लग जाती है, हाँ ये मुझे फैंग ने ही गिफ्ट की है। मिस्टर ये बोलता है, ये 1.8 मिलियन से ज्यादा की रिंग नहीं है। जियाओ बोलती है, क्या हुआ अगर कीमत कम है, पर ये मुझे फैंग ने दी है, इससे बड़ी बात क्या हो सकती है, ये मेरे लिए दुनिया की सभी कीमती चीजों से भी ज्यादा कीमती है। फैंग बोलता है, पर ये रिंग तो मेरे सेक्रेटरी ने तुम्हारे लिए चूज की थी। ये सुनकर जियाओ का तो पोपट बन जाता है। सिंह तो हंसने ही लग जाती है, लगता है तुम दोनों में प्यार नहीं है। जियाओ बोलती है, तुम अपना देखो, पैसों के लिए अमीर लड़के को फंसा रखा है। जिंग बोलती है, मिस्टर ये मेरा भाई है। जियाओ बोलती है, अच्छा तरीका है अपनी गंदगी को छुपाने का। मिस्टर ये बोलता है, जिंग को मेरी फैमिली ने अडॉप्ट किया है। जियाओ बोलती है, हम लोगों को क्या फूल समझा है। तभी सोशल मीडिया पर न्यूज आती है, जिंग को ये फैमिली ने लीगली तौर पर एज अ डॉटर अडॉप्ट कर लिया है। ये देखकर तो सबके होश उड़ जाते हैं। जियाओ बोलते तो क्या हुआ अगर तुम इसकी बहन हो, पर तुम यहाँ अपने इस अमीर भाई को लेकर इसलिए आई हो ना ताकि मेरी सगाई की पार्टी को खराब कर सको। फैंग उसे चुप कराता है और जिंग को प्रपोज करता है, क्या तुम मुझसे शादी करोगी। जियाओ से तो ये सब देखा नहीं जा रहा था, इसलिए वहाँ से भाग जाती है। फैंग जिंग को रिंग पहनाता है, तुम मुझे रिजेक्ट नहीं कर सकती हो, शादी तो तुम्हें मुझसे करनी होगी। जियाओ रोते हुए बाहर जा रही थी, तभी फैंग की मोम वहाँ आ जाती है। जियाओ उन्हें रोते हुए सारी कहानी बता देती है। मोम बोलती है, चिंता मत करो, उस चुड़ैल को तो मैं देख लूंगी। अंदर जिंग रिंग निकालकर फैंग को वापस कर देती है, मैं तुमसे शादी नहीं करने वाली। एक्चुअली में जिंग को लगता था मिसकैरेज के बाद फैंग ने जियाओ को जिंग को मारने का ऑर्डर दिया था। फैंग बोलता है, मैंने उसे ऐसा कोई ऑर्डर नहीं दिया था, लेकिन जिंग को तो यकीन ही नहीं हो रहा था। फैंग बोलता है, मैं एविडेंस लेकर आता हूँ। तभी मोम जियाओ को लेकर वहाँ आ जाती है और सीधा जिंग को एक चाटा जड़ देती है, तुम्हारी इतनी हिम्मत, मेरे बड़े बेटे को छीन लिया और अब छोटे बेटे की शादी बर्बाद कर रही हो। जिंग बोलती है, यून का एक्सीडेंट जियाओ ने करवाया था।
जियाओ बोलती है, क्या बकवास किए जा रही हो, और उसे लैंप से हिट करने वाली थी। तभी फैंग जिंग को बचा लेता है। ये देखकर जिंग को यकीन हो जाता है फैंग कभी उसे मरवाने का ऑर्डर नहीं दे सकता। जियाओ मोम को बोलती है, मैंने यून का एक्सीडेंट नहीं कराया। जिंग मोम को एविडेंस दिखाती है, जिससे पता चलता है जियाओ ने यून की कार के ब्रेक फेल पहले ही करवा दिए थे। जियाओ फैंग को बोलती है, ये झूठे सबूत है, ये मुझे फ्रेम कर रही है। फैंग बोलता है, मुझे जिंग पर पूरा यकीन है। जियाओ देखती है कोई भी उसकी बात पर बिलीव नहीं कर रहा, तो अपना ही सर फोड़ लेती है। डॉक्टर को बुलाया जाता है, डॉक्टर उसे होश में लाता है। मोम उसे बोलती है, स्टूपिड लड़की, तुम्हें खुद को हर्ट करने की क्या जरूरत थी, कोई तुम पर यकीन करे या ना करे, मुझे तुम पर पूरा भरोसा है। तभी फैंग का असिस्टेंट उसे आकर एविडेंस देता है यून के कार एक्सीडेंट के, जो देखकर मोम के होश उड़ जाते हैं। फैंग बोलता है, आपको जिंग वाले सबूत पर यकीन नहीं था, लेकिन ये सबूत मैंने खुद इन्वेस्टिगेट करके इकट्ठा करवाए हैं। मोम जिंग को मारने लग जाती है, मैंने तुम्हें अपना समझा, इवन अपने घर की बहू भी बनाना चाहती थी, पर तुमने तो मेरा ही परिवार बिखेर कर रख दिया। मोम तो रोते रोते बेहोशी हो जाती है। फैंग डॉक्टर के साथ मोम को वहां से भेज देता है। जियाओ भी वहां से भागने की फिराक में थी, मिस्टर ये उसे रोक लेता है। जिंग बोलती है, अब तुम और भाग नहीं पाओगी। जियाओ तो फैंग के पैर पकड़ लेती है, मुझसे गलती हो गई है, वैसे ये सब मैंने तुम्हारे लिए किया था, मैं तुमसे प्यार करती हूँ, पर तुम तो इस चुड़ैल के पीछे पागल थे। फैंग अपने आदमियों को ऑर्डर देता है, इसे उठाकर ले जाओ और नजर रखना, भाग ना पाए। फैंग जिंग को बोलता है, अब तो सब ठीक हो गया है, तो चलो मुझसे शादी कर लो। जिंग मना कर देती है, अब से हमारा कोई भी लेना देना नहीं। फैंग बोलता है, तुम फिर से मुझे छोड़कर क्यों जाना चाहती हो? जिंग तो बिना जवाब दिए चली जाती है। मिस्टर ये उसे बताता है, फर्स्ट टाइम उसने तुम्हें छोड़ा था, ये उसकी मजबूरी थी। तुम्हारे मोम को अपने बेटे की गर्लफ्रेंड पसंद नहीं थी क्योंकि वो एक डांसर थी, इसलिए वो अपने बेटे की शादी जिंग से कराना चाहती थी और जिंग को अपनी मोम के ट्रीटमेंट के लिए पैसे चाहिए थे, इसीलिए मजबूरन उसने तुमसे ब्रेकअप कर कर यून से शादी करने के लिए हाँ बोला था। ये सब सुनकर फैंग तो शौक हो जाता है। ये उसे समझाता है, अगर तुम उससे सच्चा प्यार करते हो तो फोर्स मत करो, प्यार से मनाओ। मिस्टर ये की बात उसके भेजे में घुस जाती है। नेक्स्ट सीन में फैंग को उसका आदमी आकर बताता है, जियाओ हमें पागल बनाकर भाग गई है। फैंग समझ जाता है जरूर वो सीधा जिंग के पास ही गई होगी। जिंग मिस्टर ये से मिलकर घर जा रही थी और एक टैक्सी में बैठ जाती है। थोड़ी देर बाद जिंग नोटिस करती है ड्राइवर रॉन्ग वे पे लेकर जा रहा है, तो वह ड्राइवर को टैक्सी रोकने को कहती है, पर ड्राइवर नहीं रोकता। एक्चुअली में ये जियाओ थी जो उससे अपना बदला लेने आई थी। जिंग उसे देखकर डर जाती है और किसी को हेल्प करने के लिए कॉल करने वाली थी, पर जियाओ उससे उसका फोन भी छीन लेती है।
जाओ जिंग को हर्ट करने वाली थी, तभी फैंग आ जाता है। फैंग बोलता है, इसे छोड़ दो, जो तुम्हें चाहिए मैं दूंगा। जिंग मौका देखकर उसे दूर हटा देती है। जियाओ उसकी दुनिया से छुट्टी करने वाली थी, लेकिन बीच में फैंग आ जाता है। तभी गार्ड आकर जुआओ को पकड़कर ले जाते हैं। जिंग बोलती है, जल्दी हॉस्पिटल चलो, लेकिन फैंग बोलता है, पहले मुझसे वादा करो, मुझसे शादी करोगी। जिंग बोलती है, हाँ बाबा, तुमसे ही शादी करूंगी, अब तो हॉस्पिटल चलो ना। लेकिन फैंग तो उसे अपनी बाहों में उठाकर ले जा रहा होता है, यानी वो एकदम ठीक था। यहीं पर इस लव स्टोरी का डी एंड हो जाता है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, न्यू अपडेट्स के लिए बेल आइकन का बटन प्रेस करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए सारंगे, बाय बाय।